नमस्कार दोस्तों प्रिसिंड इंडिया में आप सभी का स्वागत है आज कल कुछ स्वगोसित हिंदू कथा वाचत स्वगोसित इसका मतलब समझें जो अपने आपको आज कल हिंदूों के बहुत बड़े तारनहार तमसने लगे हैं मुरारी बापू, देवी चित्री लेखा जैसे कुछ बड़े बड़े नाम हैं जो भागवत कथा और राम कथा के नाम पर अल्ला हू अल्ला हू अकबर और मौला ही मौला करते रहते हैं अल्ला हू अल्ला हू अल्ला हू अल्ला हू तहां नमानी शमीशा उनके हिसाब से अगर भागवत कथा चल रही है तो बीच में अगर अजान की आवाज आ जाए तो हमें अपनी कथा को रोक देनी चाहिए अरे मैडम जी आपको भागवत का परचार परसार करने के लिए बुलाया जाता है नमाज का परचार करने के लिए नहीं अरे भाई इतने महत्मावी नप बन जाओ की भक्त कनफील हो जाएगी पूजा करनी है कि नमाज पढ़नी है नशीव नाराज होगा न अल्लाह नाराज होगा न मिया नाराज होगा न मादिव नाराज होगा नाराज होंगे बीच वाले जरूर है शास्त्र संसो धन्दी आप बात करते हैं सास्त्रों में परिवर्तन करने की आपकी आउकात क्या है जो आप सास्त्रों में परिवर्तन करेंगे हमें हमारे सास्त्र अपने असली स्वरूप में ही पतंद है अगर उसमें एक थोड़ी सी भी छेर चार की गई तो आप समझाएगे कि क्या कुछ हो सकता है इसकी सुरुवात आर्थ मुरारी बापों ने नहीं किया है इसकी सुरुवात तो हमारे कथित तुराश्टर पिता महात्मा गांधी निकर दी थी जब उन्होंने गीता के सुलुक को ही आदा पढ़ाया था आप लोगों को यह बताएं कि महात्मा गांधी ने अहिंसा पर्मो धर्मा का ही परचार क्यों किया इसके आगे की लाइन धर्मो हिंसा तदैब चर इसका उन्होंने कभी जिक्री नहीं किया अगर आत्मसाथ करना है तो भागवत गीता को पूरा पूरा आत्मसाथ करो यह उपर उपर से नहीं चलेगा महात्मा गांधी ने रगुपति रागव राजा राम भजन में अपनी सुधाय के अनुसार बदलाव कर दिया असली भजन में कहां लिखाया कि इस्वर अल्ला तेरो नाम ऐसा कुछ है क्या यह आप कर का रहे हैं आप सनातन धर्म का परचार कर रहे हैं या लोगों को सनातन धर्म से दूर लेकर जा रहे हैं आप से अच्छे तो योगी अदितनात है जो आप कभी कोई ढोंग करते ही नहीं है हडियाना का मेवाद के पचास गाओं पिछले पचीस वर्सों में हिंदू विहीन हो चुके हैं उन पर तरह तरह के हमले करके और जुल्म करके उनको वहां से प्लाइन करने के लिए मदबूर किया गया है आपने कभी उस बारे में बात तक नहीं कि अगर आप में ताकत है तो किसी मुस्लिम धर्म गुरू की सबाह में जैस श्री राम के नारे लगवा कर दिखा दे और अगर नहीं कर सकते तो सनातन धर्म से छेड़ चार करने की कोशिस नहीं करें क्योंकि अगर लोगों ने आपका बहिसकार करना सुलू कर दिया तो आप कहीं के नहीं रहेंगे अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल रिसेंट इंडिया को सब्सक्राइब जरूड करें और अगर आप पेस्टूप पर देख रहे हैं तो रिसेंट इंडिया पेस्टूप पेज को लाइक करें और उसको फॉलो चलूड करें धन्यवाद झाल